दोस्तों, अगर आप बिहार में रहते हो तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने smart meter के लिए, यानी कि जो इलेक्ट्रिसिटी बिल के लिए smart meter लगा हुआ है उसका आप बिजली बिल चेक कर सकते हो, करंट बैलेंस चेक कर सकते हो और recharge कर सकते हो। तो सारा काम आप अपने मोबाइल से ही कर सकते हो। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो लास्ट तक देखते रहिए। तो इसके लिए क्या करना है, सबसे पहले आप अपने मोबाइल में कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लोगे जिससे आप गूगल सर्च करते हो। यहाँ पर मैं क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेता हूँ। ब्राउज़र ओपन करने के बाद गूगल पर जाके सर्च करना है sbpdcl या फिर nbpdcl। तो जहाँ से भी आपको बिजली बिल आता है उसी के अकॉर्डिंग आपको सर्च करना है। अगर आप साउथ बिहार में रहते हो तो आपको बिजली bill south Bihar power distribution company limited से आता होगा, तो अकॉर्डिंगली आप sbpdcl search करोगे। लेकिन अगर आप नॉर्थ बिहार में रहते हो तो आपको बिजली bill north Bihar power distribution company limited से आता होगा, तो आप अपने अकॉर्डिंग nbpdcl search करोगे। तो मेरे केस में मैं साउथ बिहार में रहता हूँ तो यहाँ पे मैंने sbpdcl search किया। अगर आप नॉर्थ बिहार में रहते हो तो यहाँ पे बस आपको S के जगह पे N type करना है, nbpdcl। इस टाइप का आपको क्विक बिल पेमेंट लिंक दिखाई देगा, वेबसाइट दिखाई देगा, इसको ओपन कर लेना है। अब इस पेज को जूम करना है और यहाँ पे आपको उपभोक्ता संख्या इंटर करने के लिए कहा जाएगा, कस्टमर नंबर। उपभोक्ता संख्या आपको अपने बिजली बिल में भी मिल जाता है। उपभोक्ता संख्या इंटर करने के बाद सबमिट कर देना है। अब अगेन आपके सामने इस टाइप का पेज ओपन होगा। यहाँ से आप अपने बिजली बिल का पीडीएफ फाइल देख सकते हो, उसको डाउनलोड भी कर सकते हो। बस आपको व्यू बिल पे टैप करना है और पीडीएफ फाइल ओपन हो जाएगा, आप उसको डाउनलोड कर सकते हो और बिल देख सकते हो। यहाँ आपको कस्टमर आईडी दिख जाएगा जो कि आपने टाइप किया था। यहाँ पे कस्टमर नेम दिख जाएगा जिसके नाम से बिजली बिल आ रहा है। अगर आप करंट बैलेंस चेक करना चाहते हो तो गेट करंट बैलेंस इस पर टैप करना है। उसके बाद इस टाइप का बॉक्स आपको दिखाई देगा जिसमें कि आपको अपना करंट बैलेंस मेंशन किया हुआ मिल जाता है। तो अगर आपका करंट बैलेंस माइनस में चला जाता है, नेगेटिव हो जाता है, तो आपके घर का पावर सप्लाई बंद कर दिया जाता है और यहाँ पे स्टेटस डिस्कनेक्टेड आ जाएगा। यहाँ पे आपको लास्ट recharge अमाउंट दिख जाएगा, पिछली बार आपने कितना रुपये का recharge किया था, और लास्ट recharge डेट भी आप यहाँ पे देख पाओगे। तो इस तरीके से आप अपना करंट बैलेंस यहाँ पे देख सकते हो। तो अभी मेरा करंट बैलेंस माइनस में है और मेरे घर का पावर सप्लाई बंद कर दिया गया है। जैसे ही मैं recharge कर लूँगा, करंट बैलेंस यहाँ पे प्लस में आ जाएगा और मेरे घर का बिजली सप्लाई चालू कर दिया जाएगा, इलेक्ट्रिसिटी चालू कर दिया जाएगा। तो recharge करने के लिए यहाँ पे सबसे पहले इसको क्लोज कर लेना है। अब यहाँ पे आप जितना अमाउंट recharge करना चाहते हो वो इंटर कर दोगे इस बॉक्स में। अपना मोबाइल नंबर इंटर कर देना है। पेमेंट गेटवे अपने अकॉर्डिंग चूज कर लेना है। मैं यहाँ पे बिल डेस्क चूज कर लेता हूँ और कंफर्म पेमेंट इस पर टैप करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको सारा डिटेल कंफर्म करने के लिए कहा जाता है, यानी कि customer number, mobile number, payment date और जितना आपने अमाउंट इंटर किया है पे करने के लिए, recharge करने के लिए। पे नाउ पे टैप करना है, ओके पे टैप करना है, पॉपअप को अलाउ कर देना है। इस तरीके से बिल डेस्क का पेज ओपन होगा। यहाँ से आप जिस तरीके से पेमेंट करना चाहते हो चूज कर लोगे। आप net banking, credit card, debit card, Q R code, UPI, किसी भी तरीके से पेमेंट कर सकते हो। यहाँ मैं क्यूआर कोड ओपन करके पेमेंट करना चाहता हूँ, इसको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद मेक पेमेंट फॉर इस पर टैप करना है। इस तरीके से क्यूआर कोड दिखाई देगा। आप इसको अपने किसी भी यूपीआई ऐप से ओपन करके स्कैन करके पेमेंट कर सकते हो। क्यूआर कोड स्कैनिंग करके पेमेंट करने के बाद यहाँ पे ट्रांजैक्शन एक्नॉलेजमेंट देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको सारा ट्रांजैक्शन डिटेल दिख जाएगा। सिंपली होम पे क्लिक करना है। अब आप थोड़ी देर बाद वापस से इसी पेज पे आओगे जहाँ से आपने बिल पेमेंट किया है। अपना कस्टमर नंबर यहाँ पे इंटर करोगे और सबमिट करोगे तो पाँच से दस मिनट में आपका करंट बैलेंस अपडेट हो जाएगा। अगर आपका बैलेंस माइनस में आता है तो recharge करने के बाद अकॉर्डिंगली उसको एडजस्ट कर दिया जाएगा और जैसे ही आपका बैलेंस प्लस में आएगा आपके घर का बिजली सप्लाई चालू कर दिया जाता है और स्टेटस कनेक्टेड आ जाएगा।